बदलेगी, तस्वीर भी बदलेगी, तू हिम्मत ना हार मेरे दोस्त, तेरे हाथों की लकीर भी बदलेगी। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल bpsc demystified में। आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है quit india movement, जिसे हम कहते हैं भारत छोड़ो आंदोलन, जिसके नेतृत्व कौन कर रहे थे? हमारे गांधी जी कर रहे थे। ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का बहुत ही महत्वपूर्ण क्या है, एक अभिन्न अंग है, बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है दोस्तों, जिसको गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। और ये जो इसकी जो भूमिका थी, इसकी जो भूमिका थी वो भारत को आज़ाद कराने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका, भूमिका थी, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक हमारा है इसको हम पढ़ेंगे quit india movement, जिसे हम कहते हैं भारत छोड़ो आंदोलन, छोड़ो छोड़ो भाई, हाँ छोड़ो आंदोलन, सॉरी, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन आज का हमारा टॉपिक है। तो टॉपिक, अ, क्या कहते हैं, अपना टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, उससे मेरा मोटिवेशन बढ़ता है दोस्तों। प्लीज़ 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 कीजिए, इतना एफर्ट्स लगा रहा हूँ आपके लिए, आप भी मेरे लिए कुछ कीजिए दोस्तों, थोड़ा सा लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों बिना फर्दर डिले किए हुए आज का जो टॉपिक है बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है और भारतीय राष्ट्र, भारतीय, भारतीय स्वतंत्रता के लिए ये जो कहते हैं ना, ये जो मूवमेंट था ये बहुत ही ज़्यादा क्या था, क्रूशियल था, बहुत ही इंपॉर्टेंट था। आइए इसे बिना फर्दर डिले किए हुए देखते हैं। जुलाई 14 1942 को एक मीटिंग होता है कांग्रेस कमेटी का, जो कि कहाँ होता है, वर्धा में, ठीक है ना। इसको अटेंड किया जाता है प्रोमिनेंट लीडर्स ऑफ कांग्रेस, जैसे कौन कौन थे, राजेंद्र बाबू थे, राजेंद्र प्रसाद थे, हमारी nightingale of India Sarojini Naidu थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, अब्दुल कलाम आज़ाद थे, वल्लभ भाई पटेल थे, mahatma gandhi, असफ अली, अरुणा असफ अली, जीवी पंत जिसे गोविंद बल्लभ पंत भी कहते हैं, प्रफुल्ल चंद्र घोष, सैयद महमूद, जे बी कृपलानी, पित्ताबी सीतारमैया और अन्य लीडर्स भी इन्होंने इसमें क्या हुआ, इस सेशन में भाग लिया था। इसी दरमियान जो क्विट इंडिया रिजोल्यूशन है ये पास हो गया इस मीटिंग में, और उसको चेयर किसने किया था, उस समय चेयरमैन कौन थे, मतलब चेयरपर्सन कौन थे सेशन के, वो कौन थे, कांग्रेस के प्रेसिडेंट अब्दुल गल-, अ, अब्दुल कलाम आज़ाद थे, ठीक है। 7 अगस्त 1942 में जो वार्षिक मीटिंग हुई थी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की, वो कहाँ हुई थी, ग्वालियर टैंक बॉम्बे में हुई थी दोस्तों, ग्वालियर टैंक बॉम्बे में हुई थी। जो वर्धा रेजोल्यूशन है उसको वहाँ पे क्या किया था, प्रिपेयर किया गया था इस मीटिंग में दोस्तों। लेकिन कुछ मॉडिफिकेशन और रिजोल्यूशन जो था, कुछ मॉडिफिकेशन हुआ, ठीक है ना। आफ्टर फ्यू मॉडिफिकेशन, कुछ मॉडिफिकेशन के बाद जो रिजोल्यूशन था quit india movement का वो पास कर दिया गया दोस्तों 8 अगस्त 1942 को। 8 अगस्त 1942 को क्या हुआ, पास कर दिया गया, ठीक है। quit india movement जो है, quit India movement for India independence, quit India movement for India independence for India independence, इसको लॉन्च किया गया 9 अगस्त 1942 को। तो देखिए जो रिजोल्यूशन पास किया गया quit india movement का, मूवमेंट का वो कब किया गया पास? 8 अगस्त 1942 को। और quit india movement जो है भारत का India, India quit India movement for India independence वो लॉन्च हुआ 9 अगस्त 1942 को। देखिए पास हुआ 8 अगस्त को और लॉन्च हुआ 9 अगस्त को, ये याद रखिएगा। लॉन्चिंग और पासिंग ये पूछ लेता है ना, और बहुत ही कहते हैं ना, देखिए हमारा क्या है, आपको सिर्फ पढ़ाना उद्देश्य नहीं है, एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से कैसे कहते हैं ना वर्ड्स को घुमाया जाता है, और एग्जाम में ऐसे ही घुमाता है दोस्तों, और हम घूम के चले जाते हैं, ठीक है ना, इसलिए हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाता मित्रों। तो हमें इस चीज़ को याद रखना होगा। पास किया गया 8 अगस्त 1942 को क्या, quit india movement को, और quit india movement को जो लॉन्च हुआ वो हुआ 9 अगस्त 1942 को, ठीक है। Gandhi ji gave a statement, Gandhi ji ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, गांधी जी ने एक स्टेटमेंट कहा before launch, before the official launch of quit India movement. वो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, आइए उनको एक एक करके देख लें। और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं दोस्तों, आइए इनको देख लेते हैं एक एक करके। पहला पॉइंट क्या था, government official should announce their support and devotion to Congress. जो गवर्नमेंट ऑफिशियल थे उन वो क्या कहते हैं, वो अनाउंस करें, अपना सपोर्ट दें किसको, और अपना डिवोशन, अपना डिटर्मिनेशन किसको दें, कांग्रेस को दें। दूसरा स्टेटमेंट क्या था, soldier should refuse to fire on their countryman. अपने देशवासियों के ऊपर जो भी सोल्जर्स हैं वो गोलियां न चलाएं। थर्ड पॉइंट क्या था, student should quite quit study only if they stood firmly on this decision until independence. Student जो है अपनी पढ़ाई का क्या करें, बहिष्कार करें, और क्या जब तक इंडिपेंडेंस हमें नहीं मिल जाता, ठीक है। और चौथा point, king should accept the sovereignty of their people, ठीक है ना। किंग शुड, किंग जो है, जो भी मतलब प्रिंसली स्टेट है, अपने अपने पीपल्स के लिए क्या करें, संप्रभुता एक्सेप्ट करें, ठीक है। और डिक्लेयर करें अपने प्रोविंसेस को as a part of Indian Union. अपने जो अलग-अलग जो रा-, राजे रजवाड़े थे, जिनकी रियासतें थीं, वो चाहते थे कि, कि आप लोग क्या करें, भारत के संघ के साथ आप क्या करें, एसोसिएट करें, एसोसिएटेड रहें। Masses should, masses should accept the leadership of the king. Masses जो हैं मतलब जनमानस जो हैं वो क्या करें, एक्सेप्ट करें leadership of the king only if he sees future in the future of masses. केवल उसी समय करें जब वो अपना फ्यूचर देखते हैं जनसमूह में तो ही, ठीक है। इस स्पीच में गांधी जी ने एक चीज़ और कही, I will not be satisfied with anything less than complete independence. मैं अब, गांधी जी का कहना क्या था, मैं अब सेटिस्फाइड नहीं रहूंगा जब तक हमें पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता नहीं मिल जाएगी, तब तक मैं सेटिस्फाई नहीं रहूंगा। ये बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट था। यह सब पूछ लेता है और बिहार के बिहार के एग्जाम में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछने की एक नई प्रचलन चला हुआ है। प्रचलन क्या कहने का मतलब है, एक तरीके से ये एक तरीके का वो है, पैटर्न है दोस्तों। तो ये किसके द्वारा कहा गया था? गांधी जी के द्वारा कहा गया था। मित्रों ये याद रखेंगे क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे ही सवाल पूछ लिया जाता है, और सवाल ऐसे पूछता है ना तो आदमी का दिमाग बोलता है अरे यार गोविंद वल्लभ पंत बोले थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल बोले, अरे नेहरू जी भी तो बोल सकते हैं, नेहरू जी भी बोल सकते हैं, गांधी जी बोल सकते हैं, अलग अलग उसमें स्टेटमेंट्स होगा। ऊपर से ई ऑप्शन हो सकता है दोनों जन मिल के बोले हो किसी सेशन में, कुछ भी हो सकता है, होने के लिए कुछ भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसीलिए कह रहा हूँ दोस्तों अपने कान और दिमाग दोनों खुले रखें, ठीक है। ये है it may be, it may be possible, it may be possible that salt tax, ठीक है ना, it may be possible if salt tax क्या होगा, if salt tax and alcoholism etcetera may be abolished or stopped by the English government, but my words will demand, but my words will be, but my words will be demanded, demand nothing less than complete independence. ये हो सकता है कि जो साल्ट टैक्स है और अल्कोहलिज्म है ये सब क्या करें, ये एबॉलिश कर दें, stop by the English government के द्वारा स्टॉप कर दिया, लेकिन मेरा जो वर्ड अभी भी डगमगाएगा नहीं जब तक मुझे पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता नहीं मिल जाएगी। आज मैं, today I gave you a mantra, आज मैं अपने देशवासियों को, देशवासियों को उन्होंने क्या कहा, आज मैं आपको एक मंत्र देता हूँ, ठीक है। एक मंत्र वो क्या था, डू और डाई, मतलब करो या मरो का नारा गांधी जी के द्वारा दे दिया जाता है, करो या मरो का नारा दे दिया जाता है। ये जो मंत्र था इसका मतलब था either we will free our country, या तो हम अपने कंट्री को फ्री करा देंगे और या तो इसको फ्री कराने के चक्कर, फ्री कराते कराते अपनी जान दे देंगे इस, इस लड़ाई में, ठीक है ना। 8 अगस्त वो दिन आ गया, 8 अगस्त 1942 को जब जवाहरलाल नेहरू ने प्रेजेंट किया क्विट इंडिया रिजोल्यूशन। जवाहरलाल नेहरू ने क्या प्रेजेंट किया, क्विट इंडिया रिजोल्यूशन को प्रेजेंट किया to all Indian Congress committee के सामने। ये जो प्रपोजल था इसको सपोर्ट किया था हमारे आयरन मैन ऑफ इंडिया, जिन्हें हम सरदार वल्लभ भाई पटेल भी कहते हैं। mahatma gandhi, जवाहरलाल नेहरू, आज़ाद ने प्रिपेयर किया था ये डॉक्यूमेंट, इस रिजोल्यूशन को। Hindu Mahasabha, Communist Party of India, Unionist Party, Unionist Party of Punjab और मुस्लिम लीग जैसे दिग्गज पार्टियों ने भी क्या किया, इसका, इसका क्या किया, फेवर नहीं किया। ऐसी पार्टियाँ जो सोचिए इतने समझ, मतलब कि इतनी उच्च स्तरीय, मतलब वो भी कांग्रेस के समानांतर तो थे ही, ठीक है, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस से ऊपर थे, कोई ऊपर नीचे नहीं था। कांग्रेस पहले गठन हुई थी तो कांग्रेस का क्या था, बोलबाला और वर्चस्व ज़्यादा था, ठीक है ना, in comparison to these parties, okay. तो इन्होंने क्या किया, were not in favour in this movement. ये सारी पार्टी सोचिए इन, इनके क्या कहते हैं फेवर में नहीं थे। लेकिन 9 अगस्त 1942 को quit india movement जब लॉन्च हुआ, वह उसके क्या हुआ, लॉन्च कर दिया गया। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन को क्या किया गया, पूर्णतः क्या किया गया, शुरू कर दिया गया, ठीक है ना। इस early hour, in the early hours of the movement, ठीक है ना, in the early hours of the movement Gandhi ji and other important leader of Congress were arrested in a single sweep. तो तो क्या हुआ, गांधी ये जो ये शुरू में ही इनको क्या हुआ, शुरू में ही जब quit india movement को 9 अगस्त 1942 को लॉन्च कर दिया गया, तो शुरुआत में ही क्या हुआ, गांधी जी के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे कांग्रेस मूवमेंट के, उनको क्या किया गया, एक ही बार में एक ही स्वीप में क्या किया गया, सबको अरेस्ट कर लिया गया, ठीक है ना, सबको बंदी बना लिया गया। गांधी जी और सरोजिनी नायडू को नायडू को अरेस्ट किया गया और उन्हें आगा खान पैलेस में रखा गया। और मेंबर्स थे मेंबर्स थे कांग्रेस कमेटी के, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, अब्दुल कलाम आज़ाद, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र घोष, डॉक्टर पट्टाभि सीतारमैया, डॉक्टर सैयद महमूद, आचार्य कृपलानी, ये लोगों को अरेस्ट करके अहमदनगर फोर्ट में रखा गया। कहाँ रखा गया? अहमदनगर फोर्ट में। Doctor Rajendra Prasad, member of the Congress working committee, couldn't come to Bombay, वो बॉम्बे नहीं आए थे। He was arrested and kept at Patna, Bankipur jail में उनको रखा गया था राजेंद्र बाबू को। शिव कुमार रामानंद, इनको हजारीबाग के जेल में क्या किया गया, वहाँ से अरेस्ट कर लिया गया। मूवमेंट जो था 1942 का, ये अपना मैक्सिमम इंपैक्ट बॉम्बे, बिहार और उड़ीसा, यूपी और मद्रास में क्या था, क्या कहते हैं, दिखा रहा था, ठीक है ना, ठीक है। The the participation of the whole country was necessary for this movement to succeed. और ये जो था पार्टिसिपेशन जो था, ये था ना इस मूवमेंट को, इस ये कहते हैं जो आंदोलन था इसको कहते हैं ना, आ, कहते हैं ना उच्च स्तर पे ले जाने के लिए क्या चाहिए था, सपोर्ट चाहिए था जनसमूह का। तो क्या हुआ, लॉर्ड वेवल, लॉर्ड वेवल क्या थे, ये क्या थे, कमांडर इन चीफ थे quit during quit India movement in 1942, 1942 में। इन्होंने सर्व किया था as a viceroy of the year 1943 से 47 के बीच में। विंस्टन चर्चिल जो थे वो उस समय क्या थे, प्रधानमंत्री थे अंग, ब्रिटिश अंग्रेज क्या थे, इंग्लैंड के, ठीक है ना। कब? quit india movement के समय में। अब्दुल कलाम आज़ाद उस समय क्या थे, प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के, और उन्होंने रिजोल्यूशन quit india movement को क्या किया था, पास कर दिया था, पास कर दिया था। He was elected president in Ramgarh session. कौन? अब्दुल कलाम आज़ाद आज़ाद जो थे, इनको क्या किया गया, रामगढ़ सेशन में क्या हुआ, फिर से ये इलेक्ट हुए दोस्तों, ये याद रखेंगे, इन कांग्रेस इन 1940। लेकिन आफ्टर आफ्टर फाइव ईयर्स 1941 टू 45 कोई भी सेशन जो है कांग्रेस का नहीं हेल्ड हुआ और अब्दुल कलाम आज़ाद कंटिन्यू रहे क्या, president of the Congress in year में। और कहा जाता है सबसे ज़्यादा इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट सबसे लंबे समय तक तो रहे थे, वो रहे थे हमारे अब्दुल कलाम आज़ाद, ठीक है। और सबसे कम उम्र के प्रेसिडेंट भी यही थे दोस्तों, ये याद रखिएगा। एग्जामिनेशन प्रोस्पेक्टिव से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा है इन सबसे, क्योंकि कांग्रेस एक क्या है, हॉट टॉपिक है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। He was the president of the Congress for the maximum year, देखिए लिखा भी है before the independence. Also the political scenario जो था भारत का, ये बहुत फ्रेगाइल था उस समय, ठीक है ना।
क्या था, बहुत फ्रेगाइल, मतलब बहुत ही दयनीय था इस समय में, ठीक है ना, ठीक है। ये, अ, quit india movement जो है, during quit India movement, quit, quit India movement के समय एक सीक्रेट रेडियो स्टेशन चलाया जा रहा था ऑफ कांग्रेस, जिसको ब्रॉडकास्ट किया जा रहा था different parts of Bombay, Bombay के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में इसको ब्रॉडकास्ट किया जा रहा था, जिसको क्या, क्या कर गया, क्या किया जा रहा था, which can be heard up to Madras, जिसको मद्रास तक सुना जा सकता था। राम मुला, राम मनोहर लोहिया ने ब्रॉडकास्ट किया था फ्रॉम that video frequency, ठीक है ना। राम मनोहर लोहिया ने इसको ब्रॉडकास्ट किया था, रेडियो फ्रिक्वेंसी को राम मनोहर लोहिया के द्वारा ब्रॉडकास्ट किया गया था। उषा मेहता जो थे, इसके इस रेडियो कहते हैं ना, रेडियो मूवमेंट एक तरीके से कहते हैं, इसके एक इंपॉर्टेंट मेंबर थी of the group of Congress, और जो कि broadcast, broadcasted radio being underground. Louis Fischer जो थे एक अमेरिकन जर्नलिस्ट थे, was with Gandhi ji during the quit India movement. Louis Fischer जो थे, लुइस फिशर एक अमेरिकन जर्नलिस्ट थे, ठीक है ना, वो क्या थे, गांधी जी के साथ भारत छोड़ो आंदोलन के समय थे। ये एक बायोग्राफर थे किसके, गांधी जी के भी। लुइस फिशर जो थे एक अमेरिकन इंटेलेक्चुअल थे। Pearl Buck and एंडिग, एंडिगर स्नो, एम एल शर्मन और normal, Norman Thomas demanded Indian India's independence. तो ये जितने भी थे, पर्ल बक एंडरसन और एम एल शर्मन और नॉर्मल, नॉर्मन, अ, नॉर्मन थॉमस जो थे, ये इन्होंने डिमांड किया, क्या किस चीज़ की डिमांड की, भारत छोड़ो आंदोलन, अ, क्या, अ, क्या कर रहे, भारत छोड़ो आंदोलन की नहीं, भारत की आज़ादी के लिए क्या की डिमांड की। राइट्स जो थे ये मर्ज कर रहे थे quit india movement का, ठीक है ना, बहुत ढेर सारे क्या हो रहे थे, राइट्स भी हो रहे थे, ठीक है ना, क्या हो रहे थे, विद्रोह, जन विद्रोह चल, जन विद्रोह हो रहा था। राइट्स जो हो रहे थे वो quit india movement के लिए पूरे देश से नहीं, देश में हो ही रहा था, लेकिन सबसे ज़्यादा कहाँ हो रहा था, बिहार और यूपी में। ये एक तरीके से जैसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सबका पार्टिसिपेशन नहीं था, लेकिन quit india movement के समय में सब के सब लोग क्या थे, पार्टिसिपेटेड थे, और सबसे ज़्यादा बिहार और यूपी इससे क्या था, इम्पैक्ट था। अगर हम यूपी की बात करें तो पूर्वी यूपी में, जिसमें हम आजमगढ़, बलिया, गोरखपुर, गया, ठीक है, ईस्टर्न यूपी की अगर हम बात करें तो कौन-कौन, आजमगढ़, बलिया, गोरखपुर, ठीक है ना, और ग-, और ठीक है ना, ये सब क्या थे आपके, ये यूपी में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट थे। और बिहार में देखें तो गया, चंपारण, सारण, पूर्णिया, शाहमा-, शाहाबाद, मुजफ्फरपुर, भागलपुर जो एरिया था ये बिहार का था। ये क्या थे, instilled centre of mass movement, इसीलिए जन यहाँ पर सबसे ज़्यादा जन विद्रोह हो रहा था। अगस्त मूवमेंट, जो अगस्त मूवमेंट था उन्नीस सौ बयालीस का, बयालीस का, ये पूरे तरीके से क्या हुआ, क्या कह रहे हैं ना, फैला बहुत तेज़ी से, किसके बीच में, फार्मर्स के बीच में। कुछ ग्रुप्स जो थे फार्मर के, उन्होंने परफॉर्म किया एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ को भी परफॉर्म किया, ठीक है ना, कहते हैं ना कि एक तरीके से एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ जो थी इनके द्वारा क्या फार्मर्स, किसानों के द्वारा परफॉर्म की गई इस डे को। And took a part of writing activities in the night also, ठीक है ना। और इस तरीके से जब ये एक्टिविटीज़ करते थे, क्या कहते हैं, एग्रीकल्चर जो कहते हैं ना कृषि गतिविधियां जो ये क्या करते थे दिन में करते थे, और राइट का जो करते थे ना ये लोग क्या करते थे, जब वो कहते हैं ना कि एक तरीके से दंगा करते थे, ये लोग रात में करते थे दंगा, ठीक है ना। ये क्या कर रहे थे इन, देखिए एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ क्या करते थे, आ, कहते हैं किसान, आ, कहते हैं एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ डे में करते थे, और जो राइट के एक्टिविटीज़ थी मतलब जो दंगा करने की एक्टिविटीज़ जितनी भी होती थी वो रात में होती थी, ठीक है ना। Their fierceness and strength demonstrated the glimpse of the revolt of 1857। ये जो इनका जो आक्रोश और जो विद्रोह की भावना थी ना, एक समय एक तरीके से 1857 की छवि को दर्शा रही थी। इसी वजह से जो वाइसरॉय थे Linlithgow, in a telegram to British PM, British PM को एक टेलीग्राम लिखा, ठीक है ना, जो कौन थे उस समय, चर्चिल थे, Winston Churchill, term this movement as the most serious revolt after 1857। और उन्होंने कहा कि ये 1857 के बाद से सबसे सीरियस रिवॉल्ट है भारत के द्वारा। भारत छोड़ो आंदोलन के समय में जयप्रकाश नारायण क्या किए थे, वहाँ से कहाँ से कहाँ से भागे, हजारीबाग जेल से भागे और एक्टिव थे कहाँ पे, अंडरग्राउंड एक्टिविटीज़ में। योगेंद्र शुक्ला जो थे वो कहाँ थे, वो भी जय जयप्रकाश नारायण के साथ भागे 9 नवंबर 1942 को, लेकिन बाद में उनको अरेस्ट करके मुजफ्फरपुर भेज दिया गया और मुजफ्फरपुर भेज दिया गया और उसके बाद वहाँ से पटना भेज दिया गया दोनों जनी को, ठीक है ना। दोनों जनी पकड़े गए और उसके बाद उनको मुजफ्फरपुर से पहले मुजफ्फरपुर रखा गया, अरेस्ट किया गया और वहाँ से उनको पटना जेल में शिफ्ट कर दिया गया। जो स्पीच था गांधी जी का ड्यूरिंग quit india movement 1942 का, पट्टाभि सीतारमैया ने क्या कहा, in reality that day Gandhi ji was speaking about their about being motivated with the power of avatar and पैगंबर। एक तरीके से लगता है ना कि पैगंबर बोल रहे हैं, ठीक है ना, इस तरीके से उन्होंने मोटिवेट किया कि जैसे लगा कि हमारे पैगंबर वो बोल रहे हैं। पट्टाभि सीतारमैया के कहा हुआ ये वक्ता है, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एक स्टेटमेंट है और स्टेटमेंट पूछता है ना तो आदमी का दिमाग कहते हैं ना काम करना बंद करता है कि ये किसने कह दिया। तो आइए मैंने बता, मैं आपको बताता हूँ किसने कह दिया। पट्टाभि सीतारमैया ने कहा क्या, in reality that day Gandhi ji was speaking about the most motivated, speaking after being, after being motivated with the power of avatar and पैगंबर। राष्ट्रीय सेवम स्वयं सेवक संघ, जिसे हम आरएसएस आज के समय में कहते हैं, ये इसमें पार्टिसिपेट नहीं करती है भारत छोड़ो आंदोलन में। It didn't participate in any movement between उन्नीस सौ nineteen forty two nineteen forty seven till foreign rule ended. जो आरएसएस आज के में, आज के समय में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, राष्ट्रीय स्वयं, स्वयं सेवक संघ जिसे कहते हैं, ना वो पार्टिसिपेट की थी भारत छोड़ो आंदोलन में और ना ही उसने कभी पार्टिसिपेट किया किसी भी आंदोलन में जो 1940 से 1947 के बीच में हुआ था, जब तक फॉरेन रूल एंड नहीं हो गया।
अरुणा आसफ अली ये एक बहुत ही फ्रीडम, फेमस फ्रीडम फाइटर थी। She is always be remembered for hoisting the national flag at Gowalia Tank ground Bombay during the quit India movement. ये हमेशा हमें क्या रहेंगी, याद रहेंगी। क्यों हमारे यादों में याद रहेंगी, क्यों? क्योंकि यही जो क्या थी, नेशनल लीडर थी, जिन्होंने क्या किया, ग्वालियर टैंक पे क्या किया था, अपना तिरंगा फहराया था, ठीक है ना, during quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन, आंदोलन के समय में। अरुणा आसफ अली, उषा मेहता, जेपी नारायण, राम मनोहर लोहिया और अन्य जितने भी लीडर्स थे, ये underground provided alternate leadership to the quit India movement when all prominent leaders were arrested. ये जितने भी लीडर्स थे, उषा मेहता चाहे हो, चाहे जेपी, अ, जयप्रकाश नारायण हो, राम मनोहर लोहिया हो, या जितने भी लीडर्स थे, ये क्या थे, और भी जो लीडर्स थे उन्होंने क्या किया, वो अंडरग्राउंड होकर के एक तरीके से लीडरशिप कर रहे थे भारत छोड़ो आंदोलन का, जब सारे के सारे लीडर्स क्या थे, जेल में थे। गांधी जी, अब्दुल कलाम आज़ाद, अ, अ, अब्दुल कलाम आज़ाद, ज-, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र, अ, क्या कहते हैं, राजेंद्र बाबू तो गए नहीं थे, और सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन लोगों की क्या हुई थी, गिरफ्तारी हो चुकी थी। ये प्रोमिनेंट लीडर्स थे, ये गिरफ्तार थे, तब इन लोगों ने ही लीडरशिप को संभाला था। Establishment of the parallel government at several places an important feature of quit India movement. इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक पैरेलल गवर्नमेंट, समानांतर एक क्या कहते हैं सरकार बना ली थी कुछ जगह पे भारत छोड़ो आंदोलन के समय में। जैसे उसमें कौन था, बलिया था। बलिया क्या था, बलिया में अगस्त 1942 में चित्तू पांडे ने क्या किया था, सरकार बना ली थी अपनी। तमुलक जो थे मिदनापुर बंगाल से, इन्होंने दिसंबर 1942 से लेकर सितंबर 1944 तक एक एथनिक गवर्नमेंट बनाया था। तमलुक स्टार्ट किए थे relief programme for the person affected by the storm, ठीक है ना। सतारा महाराष्ट्र में एक पैरेलल गवर्नमेंट बनाई गई थी, प्रति के, अ, अ, इनका नाम क्या था, प्रति, ठीक है ना। अ, फाउंड इन मिड 1943, 1943 के मध्य में ही बना लिया था। It was the longest serving parallel government till 1945। इनके जो मेन लीडर थे वो थे वाई बी, वाई बी चौहान और नाना पाटिल, वाई बी चौहान और नाना पाटिल। और भी पैरेलल गवर्नमेंट थे, जैसे तालचेर में थी, उड़ीसा ये थी कुछ समय के लिए, ठीक है ना, टू फॉर सम टाइम। और गांधी जी को रिलीज कर दिया गया 6 मई 1944 को on account of bad health condition. उनकी तबीयत खराब होने की स्थिति के वजह से गांधी जी को क्या किया गया, रिलीज कर दिया गया। कब रिलीज किया गया, ये डेट भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, 6 मई 1944 को। ऑन गांधी जी रिलीज, चर्चिल ने कहा, when we are winning around the globe how can we defeated by this old man who is our enemy for a long time. ज-, चर्चिल ने ये कहा कि सोचिए, ये कहा गया गांधी जी के द्वारा, गांधी जी को जब रिलीज हुए तो चर्चिल ने कहा ये चीज़, हम हर जगह पूरे थ्रू आउट द ग्लोब हम जीत रहे हैं, लेकिन इस वृद्ध व्यक्ति से हम कैसे हार गए इतने लंबे समय तक, लंबे समय से, ये मुझे समझ में नहीं आया।
इतने लंबे समय से जो हमारा शत्रु था, हम उससे कैसे हार गए, ये मुझे समझ नहीं आया। ये चर्चिल का वक्ता था। तो बहुत ही अच्छे तरीके से, किस तरीके से जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे हमारे quit india movement के, जो कि 8 अगस्त 1942 को क्या हुआ, लॉन्च हुआ, क्या कहते हैं, रिली पास हुआ था और 9 अगस्त 1942 को लॉन्च हुआ। उसके बाद से कैसे जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे उनकी क्या हुई, गिरफ्तारी हुई, और साथ ही साथ गिरफ्तारी के साथ साथ कैसे जो हमारे अल्टरनेट, जो अल्टरनेट कहने का मतलब है कि जो हमारे कहते हैं ना और, और भी जो लीडर्स थे उन्होंने अंडरग्राउंड होकर के किस तरीके से भारत छोड़ो आंदोलन को बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा, निभा करके अब भारत छोड़ो आंदोलन को एक तरीके से क्या, क्या किया, क्या किया, नरिश किया। और इस जो मूवमेंट है, ये जो आंदोलन है वो पूर्ण तरीके से अच्छे तरीके से चलता रहा, हम लोग ने देख लिया है। और साथ ही साथ उसके बाद हम लोग ने देखा कि 6 मई 1944 को अंतिम में और क्या हुआ, गांधी जी को रिलीज़ कर दिया गया उनकी जब तबीयत गड़बड़ हो जाती है उसके बाद। और चर्चिल का वक्ता जो हम लोग ने अभी थोड़ी देर पहले देखा है। तो वो दोस्तों ये जो आंदोलन था ना, ये बहुत ही प्रोमिनेंट था, quit india movement. एक तरीके से कहते हैं ना कि किसने कहा, जो पीएम थे, ब्रिटिश पीएम थे विंस्टन चर्चिल, और जब यहाँ के वाइसरॉय थे उस समय कौन थे, जैसे पीएम थे हमारे विंस्टन चर्चिल उस समय थे ब्रिटिशर्स के, ब्रिटिश मतलब इंग्लैंड के जो पीएम थे, ब्रिटिश इंग्लैंड के जो पीएम थे विंस्टन चर्चिल, और उस समय लॉर्ड लिनलिथगो जो थे वाइसरॉय थे, उन्होंने बहुत ही कहा ना एक तरीके से बहुत ही अजीब बात कही। कहा क्या कि अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद से बहुत ही सीरियस क्रांति है जो कि अभी हमें देखने को मिल रहा है। तो इसके द्वारा आप, आप सोच सकते हैं कि कितना प्रोमिनेंट उस समय हुआ होगा कि अंग्रेजों का कहते हैं ना जो नींव था वो चरमरा उठा था, ये पगला गए थे कि भैया ये कैसे हो गया, ठीक है ना। तो बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग ने क्या किया, quit india movement को बहुत अच्छे तरीके से उसके थ्योरीज को देख लिया है। अब बिना फर्दर डिले किए हम स्टार्ट करते हैं इसका आज का जो ना, जो इसका एमसीक्यू है, जो प्रीवियस ईयर आए हुए एमसीक्यूज़ हैं, जो एग्जामिनेशन प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है दोस्तों। बिना उसे फर्दर डिले किए वो क्या करते हैं, अब हम उसे स्टार्ट करते हैं, उसे भी देख लेते हैं दो, दोस्तों। तो आइए बिना फर्दर डिले किए स्टार्ट करते हैं अपना एमसीक्यू क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है ना, प्रश्न संख्या एक से। ऑन सिक्स जुलाई 1942, 6 जुलाई 1942 को एक वर्किंग कमेटी जो थी कांग्रेस की, ठीक है ना, जो वर्किंग कमेटी थी कांग्रेस की, जहाँ पे mahatma gandhi ने डिस्कस किया था पहली बार क्या, quit India पॉलिसी। उस समय जो प्रेसिडेंट थे कमेटी के वो कौन थे दोस्तों, तो हम लोग ने देखा था ये कौन थे, ये थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे दोस्तों। कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। देखिए फोर्टी थर्ड bpsc में आया हुआ सवाल है, बहुत ही प्रोमिनेंट है, आइए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। जुलाई 1942 में एक मीटिंग था कांग्रेस वर्किंग कमेटी का, जो कि कहाँ हुआ था, वर्धा में हुआ था। उस समय मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरोजिनी नायडू, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पित्तावी सीतारमैया और प्रफुल्ल चंद्र घोष भी क्या थे, शामिल थे दोस्तों। सैयद महमूद, असफ, अरुणा आसफ अली, जे बी कृपलानी, mahatma gandhi ने जो जैसे जो प्रोमिनेंट लीडर थे वो भी क्या थे, प्रेजेंट थे।
इन्होंने क्या किया था, पार्ट लिया था और पास किया था रिजोल्यूशन, जिसका नाम क्या था, quit India movement. इसके जो चेयरपर्सन थे कांग्रेस के, वो कौन थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे दोस्तों। तो दोस्तों उस समय का जो, उस समय के जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, जो कहाँ हुआ था, वर्धा सेशन में हुआ था दोस्तों। प्रश्न संख्या दो, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आ जाते हैं। कहाँ पे जो कांग्रेस की वर्किंग कमेटी थी जो कि मीट की to pass the quit India resolution on fourteen of July 1942, ये कहाँ पास हुआ, वर्धा में दोस्तों, वर्धा में, ठीक है। प्रश्न संख्या तीन, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ आ जाते हैं। जो कमांडर इन चीफ थे इंडियन आर्मी के ड्यूरिंग quit India movement, वो कौन थे, लॉर्ड वेवल थे दोस्तों, ठीक है, लॉर्ड वेवल। प्रश्न संख्या चार, question number four, quit India movement जो था वो स्टार्ट कब हुआ दोस्तों, वो हुआ था, स्टार्ट कब हुआ था, वो हुआ था आपका 9 अगस्त 1942 को, ठीक है ना। पास कब हुआ, पास किया गया 8 अगस्त 1942 को, और कब हुआ बिगन, 9 अगस्त 1942 को। याद रखिएगा दोस्तों, दोनों में थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है। देखिए अड़तालीसवें से बावन में bpsc में आया हुआ सवाल है। और ऊपर वाला सवाल देखिए यूपीपीसीएस मेंस 2013 में, जब मेंस लिखित नहीं था आपका, याद आप एमसीक्यू बेस था तब का बोल रहा ये, ठीक है। ये एक हिस्टोरिक सेशन था ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का, जो 7 अगस्त 1942 को हुआ था और कंक्लूड हुआ था 8 अगस्त 1942 को, कहाँ पे, ग्वालियर टैंक मैदान मुंबई में। जो quit India movement था वो 9 अगस्त 1942 को स्टार्ट होता है और कमेटी ने असर्ट किया था right to freedom and decide to start a mass struggle with the non violent means. क्या अहिंसा के मार्ग पे चल करके क्या करेंगे हम, एक मास स्ट्रगल करेंगे on the widest possible scale. और यहाँ से एक एड्रेस को एक एड्रेसिंग कॉन्फ्रेंस हुआ था, क्या गांधी जी ने कहा था, डू और डाई, या तो करो या तो मरो, either to get the India free और टू, uh, फ्री और to die in this, in this attempt. But before the movement launch of Gandhi ji, all the leaders of the Congress are imprisoned under the operation zero hour. Operation zero hour के तहत क्या हुआ, सबको अरेस्ट कर लिया गया। ये quit India movement के टाइम में चला था operation zero hour. Quit India movement कब हुआ था, 1942 के समय में, ठीक है ना। इम्प्रिजन कर दिया गया। गांधी जी और सरोजिनी नायडू को कहाँ रखा गया, आधा आगा खान प्लेस जो कि पूना में है इस समय। और मूवमेंट 1942 जो हुआ था अफेक्ट किया, कहाँ कहाँ अफेक्ट किया था, मुंबई, बंगाल, बिहार, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश और मद्रास के रीजन में। ये सारा कंट्री जो था, सारा जनसमूह था, सारी जो देश, देश के लोग थे, पूरा दे, जो देश के हर एक व्यक्ति था वो क्या हुआ था, इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। हर एक व्यक्ति कहने का मतलब है हर जगह से पार्टिसिपेशन हुआ था। प्रश्न संख्या पाँच, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ जाते हैं। In which ground of the Bombay the Bombay the proposal was passed for quit India movement? Marine Drive ground, Kala Ghoda ground, Chembur ground या ग्वालियर टैंक से? तो ये हुआ था ग्वालियर टैंक से हुआ था दोस्तों, जो कि मुंबई में है। ग्वालियर टैंक से ये क्या हुआ था, ये जो ग्राउंड था बॉम्बे का, ग्वालियर टैंक के ग्राउंड से ये प्रपोजल को क्या किया था, पास किया गया था quick India, quit India movement को। प्रश्न संख्या छः, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ जाते हैं। क्यों इस ईयर को, why is the year 1942 important, क्यों था quit India movement के लिए दोस्तों?
प्रश्न संख्या सात, question number seven, quit India movement जो था वो प्राइमरली लॉन्च कहाँ हुआ था? कहाँ लॉन्च हुआ था? बॉम्बे में हुआ था, मुंबई में, मुंबई में इसको क्या किया था? मुंबई में इसको लॉन्च किया गया था। प्रश्न संख्या आठ, question number eight, where did the Congress launch the quit India movement on August nineteen eight, August eight nineteen forty two? कहाँ किया गया था? बॉम्बे में किया गया था। प्रश्न संख्या नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन, जो quit India movement था अगेंस्ट ब्रिटिश वह लॉन्च इन, ये कब हुआ था लॉन्च? 1942 में हुआ था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टेन, प्रश्न संख्या दस, जो quit India movement था वो स्टार्ट कहाँ हुआ था? वो अगस्त 1942 में स्टार्ट हुआ था दोस्तों, याद रखेंगे अगस्त 1942 में। प्रश्न संख्या ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ आ जाते हैं। Consider the following statement on the eve of launch of the quit India movement. Mahatma Gandhi ने कहा, कहा था ask the government servant to resign, ये कहा था? नहीं, ऐसा नहीं कहा था। Ask the soldier to leave their post, ठीक है, क्या कहा था? Ask the soldier to leave their post, ऐसा भी नहीं कहा था। कहा था कि प्रिंसली स्टेट्स को कि to accept the sovereignty of their people, हाँ ये कहा था दोस्तों। तो केवल सी ऑप्शन जो हमारा हो जाएगा सही हो जाएगा दोस्तों। आ जाते हैं प्रश्न संख्या बारह, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। जो स्टेटमेंट था we shall either free India or die in the attempt is associated with quit India movement, ठीक है। आते हैं प्रश्न संख्या तेरह, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो स्लोगन था करो या मरो का किसने दिया था? वो क्या था? गांधी जी ने दिया था। स्लोगन किसने दिया था, कब दिया था? Quit India movement के टाइम दिया था दोस्तों। प्रश्न संख्या पंद्रह, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये कौन सा जो मूवमेंट है associated do or die movement, do or die से, वो हमारा quit India movement. प्रश्न संख्या सोलह, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ आ जाते हैं। Do or die call was given by Gandhi ji during, किसके समय? Quit India movement के टाइम में दिया था। प्रश्न संख्या सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जो बालदेव सहाय थे वो रिजाइन कर दिया था पोस्ट ऑफ एडवोकेट जनरल, ये कब किए थे? 1942 में दोस्तों, ये याद रखिएगा 1942 में बालदेव सहाय ने क्या किया था? रिजाइन कर दिया था एडवोकेट जनरल की पोस्ट से। जो फेलियर प्रपोजल हुआ था उन्नीस सौ चौवालीस चालीस का और क्रिप्स मिशन 1942 का, जिसने क्या किया था? भारत छोड़ो आंदोलन की, की एक तरीके से नींव रखी थी या बीज बोया था। After the rejection of the demand established by the national government in India, the Wardha proposal was confirmed in the annual meeting of AICC, All India Congress Committee, on August of 8, 1942 at Gowalia Tank Ground of Bombay. ठीक है ना, ये यहाँ पे ये होता है, स्टार्ट होता है। लेकिन क्या होता है, जब quit India movement start होता है तो 9 अगस्त 1942 को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अरेस्ट कर दिया था हाई लेवल लीडर्स को कांग्रेस के under the operation, under the operation zero hour. इसी प्रोटेस्ट में बालदेव सहाय ने क्या किया, रिजाइन कर दिया 1942 को अपने पोस्ट किससे, एडवोकेट जनरल ऑफ बिहार से के पोस्ट से उनको उन्होंने क्या किया, बालदेव सहाय ने क्या किया, रिजाइन कर दिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों, ये जानना बहुत जरूरी था क्योंकि ये बिहार के एसोसिएटेड, बिहार के लाल थे एक तरीके से, और उन्होंने इस पोस्ट से क्या किया था, रिजाइन कर दिया था इस पोस्ट से।
चलिए प्रश्न संख्या अठारह, क्वेश्चन नंबर 18, जो quit india movement है वो लॉन्च किया गया इन रिस्पॉन्स ऑफ what, ये in response of Cripps mission. जब क्रिप्स मिशन पे नहीं माने बात, नहीं माननी बात, वो डोमिनियन स्टेटस दे रहे थे या दिक्कत कर रहे थे, आप समझ रहे हैं, जब पिछले लेक्चर में पढ़ा रहा था डोमिनियन स्टेटस की, ये डोमिनियन स्टेटस दे रहे थे, अब हमें, अब हमें क्या चाहिए, ये पोस्ट डेटेड चेक किसने कहा था, ये हमें क्या दे रहे हैं पोस्ट डेटेड चेक, ये कौन कहा था, mahatma gandhi ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था क्रिप्स, क्रिप्स के प्रपोजल को, क्योंकि वो डोमिनियन स्टेटस हमें दे रहे थे। तो यही ऑप्शन जो है क्रिप्स मिशन के रिस्पॉन्स की वजह से ही क्या हुआ, हमें quit india movement, मतलब गांधी जी को, मतलब हमारे फोर, अब कहते हैं ना, फोर फादर को क्या देना पड़ा, लॉन्च करना पड़ा quit india movement. Question number 19, प्रश्न संख्या 19, which of the following observation is not true about the quit india movement, कौन सा नहीं सा, it was a non violent movement, क्या नहीं सही है, ये एक नॉन वायलेंट मूवमेंट था, ये एकदम सही है। It was led by Gandhi ji, एकदम सही है। It was a spontaneous movement, ऐसा कोई स्पॉन्टेनियस मूवमेंट तो नहीं था। It did not attract the labour in general, तो ये भी तो गलत है दोस्तों। तो ये क्या एक तरीके से डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है, आप इन्हें छोड़ दें, डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है, इसको छोड़ दीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20, प्रश्न संख्या 20, quit india movement जो था वो किसको द्वारा स्टार्ट किया गया था, mahatma gandhi के द्वारा स्टार्ट किया गया था। प्रश्न संख्या 21, question number 21, which of the following statement not true about the, कौन सा सही नहीं है quit india movement के रिगार्डिंग। ये लॉन्च हुआ था mahatma gandhi के द्वारा, ये सही है। Congress was declared an illegal body, ऐसा कुछ नहीं था। It was a, it was a non violent movement, एकदम सही है। ये एक स्पॉन्टेनियस मूवमेंट था, ऐसा कुछ नहीं था दोस्तों। तो ये भी क्या एक तरीके से डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है दोस्तों, इसको भी छोड़ दीजिए। प्रश्न संख्या 22, क्वेश्चन नंबर टू, टू, अ, 22, ठीक है, ठीक है। चलिए, which of the following party did not support quit india movement, किसने किया नहीं दिया था, हिंदू महासभा ने नहीं किया था, सीपीआई ने किया था और यूनियन पार्टी ऑफ पंजाब, किसी ने नहीं किया था, इन चारों ने नहीं, नहीं किया था, ठीक है। और एक और अभी आपको बताया था एक फैक्ट, राष्ट्रीय सेवक संघ ने 1940 से 1945 के बीच में कोई मूवमेंट में भाग नहीं लिया था और ना ही quit india movement में भाग लिया था, ये याद रखिएगा। प्रश्न संख्या 23, question number twenty three, twenty three, which of the following had supported the quit india movement resolution in of 1949, किसने किया था, सरदार वल्लभ भाई ने पटेल ने इसको क्या किया था, सपोर्ट किया था। 8 अगस्त 1942 को जो मीटिंग थी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की, पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रेजेंट किए थे क्विट इंडिया रिजोल्यूशन को और सरदार वल्लभ, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया था, इसको सपोर्ट किया था। प्रश्न संख्या 24, question number 24, by whom quit India resolution को मूव किया गया था बॉम्बे सेशन में, ठीक है ना, of the Congress in the year of 1942, किसके द्वारा किया गया था, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था दोस्तों, ठीक है। आ जाता है प्रश्न संख्या 25, question number 25, with reference to the eight August of 1942 in Indian history, कौन सा जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। The quit India, quit India resolution was adopted by AICCC, एकदम सही है। वाइसरॉय एग्जीक्यूटिव जो वाज जो expanded to the included more Indians, ये तो एकदम गलत है दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता। देखिए 2021 में आया हुआ कितना टुच्चा सा सवाल आई पूछा है, देखिए बहुत ही आसान सवाल, टुच्चा मतलब आसान सवाल। जो कांग्रेस मिनिस्टर थे रिजाइन कर दिए थे 7 प्रोविंसेस से, ऐसा कुछ नहीं था। क्रिप्स प्रपोजल जो था, क्रिप्स प्रपोजल जो था, क्रिप्स प्रपोजल, क्रिप्स प्रपोज किए थे क्या, Cripps proposed as an Indian Union with full dominion status once Second World War was over. तो ये 8 अगस्त 1942, कितना दिमाग है देखिए यूपीएससी के पास। ये भी स्टेटमेंट सही है, ठीक है ना, लेकिन ये किसके संदर्भ में पूछा हुआ ये सवाल है, ये देखो आप खुद सोचो। इस समय क्या हुआ था, quit india movement हुआ था। देखो ये लेवल, एग्जामिनर्स के लेवल को देखो दोस्तों। तो उसी समय ये क्या था, quit india movement पास हुआ था रिजोल्यूशन, ठीक है। बहुत अच्छा, बहुत वेरी उम्दा, वेरी गुड क्वेश्चन। प्रश्न संख्या 26, क्वेश्चन नंबर 26, जो ड्राफ्ट था quit india movement इंडिया का रिजोल्यूशन जो प्रिपेयर किया गया था किसके द्वारा, वो किया गया था mahatma gandhi के द्वारा। प्रश्न संख्या 27, क्वेश्चन नंबर 27, किस, कौन से प्रेसिडेंट थे, कौन प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के जब quit india movement पास हुआ, वो थे मौलाना अबुल कलाम, अबुल कलाम आज़ाद थे, ठीक है। प्रश्न संख्या 28, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी एट, कौन जो प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के ड्यूरिंग कंसेक्यूटिव 6 ईयर, वो कौन थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे दोस्तों। प्रश्न संख्या 29, क्वेश्चन नंबर 29, जो quit india movement का रिएक्शन क्या था, disappointment of Indian against the Cripps mission, ऐसा क्या था, एकदम था। ये क्या था, threat of Japanese attack in India, ये भी एकदम सही था दोस्तों, ठीक है, ऐसा था। और क्या था, to provoke countrymen to adopt their violent, violent means of Gandhi ji article, ऐसा कुछ नहीं था, वायलेंट, वायलेंट मीन्स ऐसा कुछ नहीं था, नॉन वायलेंट तरीके से करना था। Due to passing a proposal August of 1942 by A I C C C, ठीक है ना, एकदम सही था दोस्तों, ये सारे रिएक्शन थे। तो 1 2 4, तो 1 2 4 कौन सा है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए प्रश्न संख्या 30, क्वेश्चन नंबर 30 पे आ जाते हैं। कौन जो था, जो भा-, जो चला रहा था Congress radio during the quit India movement, वो कौन थी, उषा मेहता थी, उषा मेहता थी। और उसको जो कहते हैं ना, जो फ्रीक्वेंसी मैच करा रहे थे, मतलब रिक-, जो यहाँ से जहाँ से वो स्टार्ट कर रही थी और वो मद्रास तक क्या करता, उस फ्रीक्वेंसी को एक ही फ्रीक्वेंसी मैच कराया जा रहा था। ब्रॉडकास्ट किसके द्वारा किया जा रहा था, राम मनोहर लोहिया, ठीक है ना, one of our, one of our prominent leader of Indian national movement who is known as Ram Manohar Lohia during Quit India Movement was regularly broadcasted on the radio. Okay, you should know about him also. Now come to question number 31, that is प्रश्न संख्या 31. With reference to the Indian freedom struggle, Usha Mehta is well known as for running the, running the secret Congress radio in the wake of Quit India Movement. यही था, उसी क्या कहते हैं, एक तरीके से सीक्रेट मूवमेंट चला रहे थे। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। इसी श्रृंखला में अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, प्रश्न संख्या 32, कौन जो था रेगुलर ब्रॉडकास्ट कर रहा था, कांग्रेस रेडियो ऑपरेट कर रहा था ड्यूरिंग quit india movement, वो कौन थे, राम मनोहर लोहिया थे दोस्तों। Now come to question number 33, प्रश्न संख्या 33, ऑल इंडिया आज़ाद दस्ता एट बाकरी बकरी का टापू वाज ऑर्गेनाइज ड्यूरिंग द बकरी का टापू was organise during quit India movement. ये किसके द्वारा? ये बहुत ही प्रोमिनेंट क्वेश्चन है, मैंने भी आज तक नहीं देखा ऐसा सवाल। आइए देख लेते हैं ये कौन थे। ये थे जयप्रकाश नारायण। देखिए दोस्तों, मैं भी बहुत, मेरे भी नॉलेज बहुत सीमित है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बट हाँ इतनी है कि एग्जामिनेशन के लिए एप्टीट्यूड है कि मैं आपका क्वालिफाई करवा दूंगा, ठीक है। ये जयप्रकाश नारायण थे, ठीक है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जानना ज़रूरी था, मैं भी पहली बार देख रहा हूँ। ऑल इंडिया जो आज़ाद दस्ता था, ये तो पता था जयप्रकाश नारायण के द्वारा स्टार्ट किया गया था इन तेराई रीजन इन नेपाल, बकरी का टापू। ओके, बकरी का टापू याद रखेंगे, बकरी का टापू, to fight guerrilla war against the Britishers, ठीक है ना, to, to fight guerrilla wars against the Britishers. दो चार स्टार इस पर और लगा लीजिए, हो सकता है कम पड़े तो एक दो अपने तरफ से और लगा लीजिएगा, ठीक है, ठीक है ना। चलिए आपका मन पूरा कर दिए, पाँच हो गया शुभ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौंतीस, पीएम थे जो इंग्लैंड के ड्यूरिंग quit india movement, वो कौन थे? वो थे विंस्टन चर्चिल थे। देखिए छियालीसवें bpsc में आया हुआ सवाल है, और ऊपर वाला देखिए छाछठवें bpsc में आया हुआ सवाल है। अब आप देख लीजिए कितना प्रोमिनेंट है, ठीक है। प्रश्न संख्या पैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जो अमेरिकन पब्लिश थे जो कि mahatma gandhi के साथ थे ड्यूरिंग quit india movement, उनका क्या नाम था? लुइस फिशर था नाम। देखिए दोस्तों हम लोग पढ़े थे, ठीक है। जो लुइस फिशर थे वो बायोग्राफर थे किसके? mahatma gandhi के। ये वो क्या थे? एक ज-, एक अमेरिकन जर्नलिस्ट भी थे साथ साथ। प्रश्न संख्या सैंतीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, जो लुइस फिशर थे एक बायोग्राफर थे किसके? mahatma gandhi के। Was associated with the movement of, किस मूवमेंट से वो एसोसिएटेड थे? वो मूवमेंट, अ, वो था आपका quit india movement से दोस्तों एसोसिएटेड थे। प्रश्न संख्या अड़तीस, question number thirty eight, question number thirty eight, question number thirty eight, who among the following journalist in the is the biographer of mahatma gandhi, वो कौन थे? लुइस फिशर थे। प्रश्न संख्या उनतालीस, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कौन सा जो एरिया था इफेक्ट हुआ था widest with the communal riot during the British India, British, uh, riot due to quit India movement, वो कौन था? बिहार, बंगाल, गुजरात या यूनाइटेड प्रोविंस। तो ये था कौन आपका था? बिहार सबसे ज़्यादा इफेक्टेड था और था यूनाइटेड प्रोविंस, जिसे हम यूपी का पार्ट कहते हैं, यूपी यूनाइटेड प्रोविंस, ठीक है ना, इसीलिए ये यूपी कहा जाता है इसे, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा सही है दोस्तों। तो इकतालीसवें bpsc में आया हुआ सवाल है, आप देख लीजिए। प्रश्न संख्या चालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, असर्शन रीजन है, आइए देख लेते हैं इसका भी। लॉर्ड लिनलिथगो ने डिस्क्राइब किया था अगस्त मूवमेंट उन्नीस सौ बयालीस as the most serious rebellion of, uh, since sepoy mutiny, एकदम सही है दोस्तों। ये एक मैसिव अपसर्ज था peasantry in certain, certain areas, ठीक है ना, तो ये एकदम सही है दोस्तों। और ये क्या करता है, एक दूसरे को सपोर्ट भी करता है दोस्तों, तो ये भी सही है। तो और ये ऑप्शन जो होगा हमारा सही हो जाएगा, तो ये ऑप्शन देखिए सही भी है। आ जाते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अरेस्ट किया गया था नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, और कहाँ भेजा गया था? हजारीबाग जेल या बांकीपुर जेल, बांकीपुर जेल में भेजा गया था। देखिए, देखिए दोस्तों, अड़तालीस सौ बावन में bpsc में आया हुआ सवाल है। ये बॉम्बे नहीं गए थे उस समय दोस्तों, सोच लीजिए, क्योंकि प्रोमिनेंट लीडर थे तो उनको वहीं से उठा लिया गया था और उनको क्या किया गया था, बांकीपुर जेल में रखा गया था। अगस्त नौ उन्नीस सौ बयालीस को गांधी जी और मेन लीडर्स को भी अरेस्ट कर लिया गया था। गांधी जी और सरोजिनी नायडू को कहाँ रखा गया था? रखा गया था आगा, आगा खान प्लेस, जो कि पुणे में है, महाराष्ट्र में।
और जो अदर मेंबर थे कांग्रेस वर्किंग कमेटी के, वो कौन थे? नेहरू, अबुल अबुल कलाम आज़ाद, गोविंद बल्लभ गोविंद गोविंद बल्लभ पंत, पत्ताभी सीतारमैया, डॉक्टर सैयद महमूद, आचार्य कृपलानी को कहाँ रखा गया था? अहमद अहमदनगर। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या किया गया था? एक कांग्रेस ये भी तो थे ही वर्किंग कमेटी के, लेकिन ये बॉम्बे नहीं गए थे। इनके, इनको उसके वजह से भी ये नहीं गए थे तो वहीं से उठा लिया गया था। कहाँ थे? इनका घर था पटना में था, ठीक है ना। Bharat security rules, under Bharat security rules, और उसके बाद इनको उठा करके कहाँ रखा गया? पटना के बांकीपुर जेल में रख दिया गया था। तो ये याद रखिएगा, बांकीपुर जेल में रखा गया था राजेंद्र बाबू को। प्रश्न संख्या बयालीस, क्वेश्चन नंबर 42, जो mahatma gandhi ने अरेस्ट किया था connection with the quit India movement. Where was Mahatma Gandhi arrested in connection with quit India movement? वो कहाँ से थे? बॉम्बे, आगा खान पैलेस में रखा गया था इनको पुणे में, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43, प्रश्न संख्या तिरालीस। After passing the resolution of quit India movement Gandhi ji was arrested. कहाँ पे उनको रखा गया था? आगा खान पैलेस में। प्रश्न संख्या चौवालीस, question number 44, during the quit India movement, quit India movement के दरमियान एक गर्ल का नाम था Kantalal Barua, which led a public procession and defying this police, tried to enter the police station but not but was shot dead. इनको गोली मार दिया गया। The incident take place, ये कहाँ पे हुआ था दोस्तों? ये हुआ था गोहपुर में। गोहपुर में याद करेंगे, गोहपुर में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन भी पढ़ना हमें ज़रूरी है क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट इंसिडेंट था। कनकलता, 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 सॉरी कांतालाल नहीं था, सॉरी मेरी गलती है, कनकलता, सॉरी फॉर द, मैंने नाम नहीं ठीक से पढ़ा, कनकलता बरुआ 22 दिसंबर 1924 से लेकर के 20 सितंबर 1942 तक ये इनका जीवन काल था। ये एक इंडिपेंडेंस फीड फाइटर थी जिनको क्या हुआ, गोली मार दिया गया, ठीक है ना, by British police at the age of 17। जब वो क्या कर रही थी, आ, क्या बोलते हैं, वो क्या कहाँ जा रही थी, quit India movement के दौरान वो क्या कर रही थी, एक पुलिस स्टेशन जा रही थी तब ऑफ 1942, ठीक है ना। इनको गोली मार दिया गया और she tried to hoist national flag at the local police station of Gohpur sub division of Assam. Gohpur कहाँ पड़ता है? आसाम सब डिवीज़न में पड़ता है, आसाम के सब डिवीज़न में गोहपुर पड़ता है। इनको गोली मार दिया गया जब वो क्या कर रही थी, एक लोकल पुलिस स्टेशन। देखिए रीज़न क्या था, रीज़न बिहाइंड that कि वो एक लोकल पुलिस स्टेशन पे क्या कर रही थी, भारत का तिरंगा को क्या कर रही थी, फहरा रही थी, और मत महज 17 साल की वो लड़की को इस निर्दयी आदमी ने गोली मार के हत्या कर दी ब्रिटिशर ने, ठीक है। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 45, क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ आ जाते हैं, बढ़ते हैं। अगस्त 9 1942 को दो अरे, दो लोगों को अरेस्ट किया गया हजारीबाग से। वो कौन थे आपके, कौन थे, आ, कौन कौन थे? एक शिव कुमार थे और रामानंद थे, ठीक है ना। जो quit India movement था उनको अप्रूव हुआ था कांग्रेस के द्वारा 8 अगस्त 1942 को, लेकिन 9 अगस्त 1942 को गांधी जी और उनके मेन लीडर्स को भी अरेस्ट कर लिया गया था और साथ ही साथ शिव कुमार और रामानंद को भी अरेस्ट किया गया था और हजारीबाग पटना में भेज दिया गया था दोस्तों, ये याद रखिएगा, ठीक है। आ जाते हैं प्रश्न संख्या 46, क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ।
With the news of Gandhi and other Congress leader arrest in 1942, एक हुआ था, कहते हैं क्या राइट, जिसे कहते हैं दंगा बिहार में, ठीक है ना, leading to a total breakdown in the rail service, the most affected area, सबसे ज़्यादा मोस्ट अफेक्टेड एरिया कौन था, वो था आपका मुंगेर का एरिया था दोस्तों। ये सारी चीज़ों को जब हम बिहार के हिस्ट्री को भी हम कवर करेंगे, वो दो ही तीन दिन में वो भी वीडियो आने वाली है दोस्तों, काम उस पर भी चल रहा है। मैं चाहता हूँ चीज़ों को एक बैक, अब मैं कहता हूँ ना कि दो तीन दिन में आने वाला, दो तीन, कहने का मतलब काम चलता रहता है दोस्तों उस पर, ऐसा नहीं है कि काम रुका हुआ है। जब भी दूंगा आपको अच्छा चीज़ प्रोड्यूस होगा आपके सामने, जिसको आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा आपको, ठीक है। प्रश्न संख्या सैंतालीस, question number forty seven, in the context did in the in which context did Jayaprakash Narayan get the recognition as a national leader? वो है quit india movement को, ठीक है ना। वो क्या हुआ था, जेल से क्या हुआ था, फरार हो गए थे दोस्तों, ठीक है ना, वहाँ से जेल से भाग गए थे, ठीक है ना, और उनको फिर भी क्या हुआ, बाद में पकड़ लिया गया। चलिए प्रश्न संख्या अड़तालीस, question number forty eight, who among the following leader had secretly escaped from the jail, देखिए वही हैं, and organise underground activity during the quit India movement, वो कौन थे, जेपीएन थे हमारे, जयप्रकाश नारायण थे दोस्तों। पॉपुलर लीडर जो थे जयप्रकाश नारायण, उनको क्या किया गया, अरेस्ट कर लिया गया और हजारीबाग जेल में भेज दिया गया ड्यूरिंग भारत छोड़ो आंदोलन इन 1942। वो क्या हुआ, वहाँ से भागे हाई सिक्योरिटी प्रिजन से भी और ऑर्गेनाइज किए एक अंडरग्राउंड एक्टिविटीज़ में, तो ये याद रखिएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या उनचास, question number forty nine, where where was Shri Yogendra Shukla, कहाँ पे श्री योगेंद्र शुक्ला जो थे brought on the seven December 1942, कहाँ लाए गए उनको, पटना लाया गया दोस्तों, पटना, ठीक है। प्रश्न संख्या पचास, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, कौन जो थे वाइफ है मिस्टर जगत नारायण लाल के, कौन है वाइफ मिस्टर जगत नारायण लाल के, लाल की जो वाइफ का क्या नाम है, मिसेस रामप्यारी है नाम उनका था, ठीक है। प्रश्न संख्या इक्यावन, question number fifty one, assertion reason का सवाल है। असर्शन बोलता है क्या, quit india movement जो था अवेकनिंग एंड करेजिंग पीपल, ठीक है ना, succeeding in awakening and couraging people, एकदम सही था दोस्तों, लोगों की आंख खोल दिया था। People assimilated the slogan of do और डाई, इसमें क्या हुआ था, एक तरीके से समा गए थे, एकदम सही है, और इसी पे इसको क्या करता है, सपोर्ट भी करता है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या बावन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, जो स्टेटमेंट दो दिए गए असर्शन रीजन के, कौन से सही है बताना है। राष्ट्रीय सेवक संघ जो थे वह separate from quit India movement in 1942, एकदम सही था, ठीक है, एकदम क्या था, सही था दोस्तों, ठीक है। कहाँ गया यार इसका रीज़न, अच्छा यही है, sorry. It thought that freedom of India will be delayed during due to this movement, एकदम गलत था, ऐसा कुछ नहीं था। तो ये क्या है, ये एकदम सही है दोस्तों, ट्रू ट्रू, ये क्या है, फॉल्स है दोस्तों। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा बनता है, ए टू बी फॉल्स, हाँ तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही है।
प्रश्न संख्या तिरपन, क्वेश्चन नंबर 53, असर्शन रीजन का सवाल है, आइए फिर भी इसको फिलहाल देख लेते हैं। As a result of quit India movement, British और मुस्लिम जो थे पास, मतलब क्या उनके, उनके, उनके बीच में क्या होती फासले कम हो गए थे और एक साथ होकर के इन्होंने हेटर्ड किया था अगेंस्ट द कांग्रेस। एकदम क्या है, ठीक है ना, एकदम सही है दोस्तों, एकदम सही है। क्या है, Jinnah had worked as a staunch ally, staunch ally of British government and asked the Muslim to stay away from the Congress movement of 1942। ऐसा ये भी इनका भी एकदम बात सही है, यही कहना था। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या चौवन, question number 54, during the freedom struggle Aruna Asaf Ali जो थी एक मेजर वुमेन ऑर्गेनाइजर थी कहाँ की, अंडरग्राउंड एक्टिविटीज़ की, किसमें, quit india movement के टाइम में। प्रश्न संख्या पचपन, question number 55, with the, with, with which one of the following movement in Aruna Asaf Ali associated, that is quit India movement. 56 number question, question number छप्पन, which of the following movement was Aruna Asaf Ali is associated, that is quit India movement. Question number 57, कुछ दिया हुआ गया है, स्टैब्लिश ड्यूरिंग, अच्छा कुछ पैरेलल गवर्नमेंट स्टैब्लिश हुए थे ड्यूरिंग quit india movement, वो कौन कौन से हैं आइए उनको देख लेते हैं। कौन कौन से थे, बलिया में हुआ था, चित्तू पांडे किए थे, सतारा में भी दोस्तों हुआ था, हजारीबाग में नहीं हुआ था, मेरठ में और आगरा में कहीं नहीं हुआ था। तो 1 और 2 ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन अट्ठावन की तरफ। जो जातीय सरकार था फॉर्म हुआ था मिदना, मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में बंगाल में, वो कब हुआ था दोस्तों, वो हुआ था 1942 में। 59 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59, in which of the following district Uttar Pradesh parallel government was establish during the quit India में, वो कौन था, बलिया दोस्तों। प्रश्न संख्या 60, question number 60, in which of the district of Uttar Pradesh parallel government was establish during the quit India movement, वो कौन था, बलिया। कुछ असर्शन रीजन के सवाल हैं कुछ दोस्तों, आइए देख लेते हैं। जो quit india movement था mark the culmination of Indian national movement, एकदम सही था। इन्होंने क्या किया था, एक बहुत बड़ी कीर्तिमान को छुआ था, ठीक है ना। After the quit India movement it was needed of time to find a suitable mechanism for transfer of power, एकदम ये भी ज़रूरी था। और दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, सपोर्ट भी करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न संख्या बासठ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, सिक्सटी टू, ठीक है। quit india movement के रिगार्डिंग सी राजागोपालाचारी ने इशू किया था एक पैम्फलेट द वे आउट। ये इसमें से प्रपोजल जो था इस पैम्फलेट का वो क्या था, establishment of the war advisory council compose representative of British India and the Indian state. ये था क्या पैम्फलेट का मतलब, प्रपोजल ये था, तो ये ऐसा कुछ नहीं था। Reconstruction of the central executive council in such a way that all its member except the governor and commander in chief should be Indian leader, ऐसा कुछ नहीं था। Fresh election to the To the central and provincial legislature to be held at the end of 1945 at the constitution making body con-, uh, convened as soon as possible. ऐसा कुछ नहीं था। ये क्या था, एक सोल्यूशन था कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक का दोस्तों, यही था पैम्फलेट का मतलब, ठीक है। चलिए आ जाते हैं इस सत्र का और quit india movement का लास्ट क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था दोस्तों। Who prepared C R formula? C R formula किसके द्वारा क्या हुआ, तैयार किया गया, किस लिए तैयार किया गया? To remove the political deadlock between the Muslim League and the Indian National Congress. जो प्रिपेयर किया गया सी आर फार्मूला, जो क्या करेगा, एक क्या करेगा, रिमूव करेगा पॉलिटिकल डेडलॉक किसके बीच में, मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल कांग्रेस के बीच में। तो ये कौन था, जवाहरलाल नेहरू था, नेहरू थे, राजगोपालाचारी थे, चितरंजन दास थे या वीपी मेनन थे। तो ये कौन थे, ये थे आपके हमारे राजगोपालाचारी थे। राजगोपालाचारी ने ही प्रिपेयर किया था सी आर फार्मूला, जिसने क्या किया, रिमूव किया deadlock between Muslim League and Indian National Congress. आइए ऊपर दिखा देते हैं आपको सी आर फार्मूला के बारे में कुछ। सी आर फार्मूला जो था एक प्रपोजल था जो फॉर्मुलेट किया गया चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के द्वारा, जो कि पॉलिटिकल डेडलॉक जो था आईएनसी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बीच में इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया को लेकर ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश, ब्रिटिश से वो क्या था, उसको रिमूव करना। राजगोपाली ने, राजगोपालाचारी ने डिवाइस किया एक प्रपोजल 1944 में, the way out, the a out, the way out for Congress to offer the league, to for Congress to offer करे लीग को क्या कि Muslim Pakistan based on the plebiscite, the direct, the direct vote of all member of electorate, ठीक है ना, of an important public question such as change in the constitution. ये क्या था, प्लेबिसाइट का मतलब था। द फार्मूला जो जो फार्मूला था was oppose by Congress, even by Congress. Jinnah was rejected the proposal and, and the talk failed. इसी वजह से क्या हुआ, ये टॉक फेल्ड। किस लिए हुआ था सी आर फार्मूला? बेसिकली ये था कि दोनों के बीच में जो डेडलॉक था उसको रिजॉल्व कर सके। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग ने क्या किया, अपना आज का जो टॉपिक था भारत छोड़ो आंदोलन का, बहुत ही समझ, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हम लोग ने क्या हुआ कवर कर लिया दोस्तों। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी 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 इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्लीज़ इसको दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा तरीके बार इसको देखें एग्जामिनेशन से पहले के लिए, ठीक, एग्जामिनेशन से पहले ज़रूर देखें। देखिए दोस्तों अब एग्जामिनेशन में बहुत ही कम समय बचा हुआ है। हमको लगता है कि आप लोग अपने सीट बेल्ट को बांध करके और क्या है पढ़ाई में लग गए होंगे, कहते हैं ना फासन योर सीट बेल्ट, और क्या दौड़ के लिए लग जाना, रेस के लिए तैयार हो जाइए दोस्तों। अब केवल मैक्सिमम से मैक्सिमम एमसीक्यू आपको मैं करा रहा हूँ, एमसीक्यू में जुड़िए प्लीज़ और इस लेक्चर्स को देखिए, यही क्या है इसके बेस हैं दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आज का लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर और कमेंट प्लीज़ कर दिया करो यार, उससे मेरा मोटिवेशन और मोराल दोनों बढ़ता है। चलो दोस्तों मिलता हूँ अगले सेशन में। अगला सेशन रहेगा हमारा सुभाष चंद्र बोस और आनंद आज़ाद हिंद फौज की। ये भी दो तीन दिन में ये भी लेक्चर खत्म हो रहा है, उसके बाद साइंस का लेक्चर लगने वाला दोस्तों। बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग करेंगे और हंड्रेड परसेंट फोड़ के रहेंगे इस बार एग्जाम। चलो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।